हेलो दोस्तों, evil enigma में आपका फिर से स्वागत है। आज हम ले आए हैं aisa kyun का Part-2. अगर आप लोगों ने इसका पहला पार्ट नहीं देखा तो जाकर जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और जानते हैं आज के सवाल। सिलेंडर के नीचे ये छेद क्यों होते हैं? पूरे वीक में संडे को ही हॉलिडे क्यों मिलती है? वकील का ड्रेस कोड ब्लैक ही क्यों होता है? फेविक्विक अपनी ट्यूब में क्यों नहीं चिपकती? डॉक्टर्स की हैंडराइटिंग इतनी खराब क्यों होती है?
आइए जानते हैं इन सवालों का जवाब aisa kyun में।
दोस्तों, हम सभी लोगों के घर गैस सिलेंडर जरूर आया होगा। सिलेंडर के नीचे हमने अक्सर ये छेद देखे हैं, तो आखिर सिलेंडर के नीचे ये छेद क्यों होते हैं? दोस्तों, सिलेंडर का तल जो होता है उसमें फ्रेश एयर रहनी चाहिए। अगर उसमें गर्मी रहेगी तो सिलेंडर के फटने के चांसेस रहेंगे। दूसरा रीजन है, जो नीचे की रिंग है वो सिलेंडर को कोरोजन यानी जंग से बचाती है। अगर सिलेंडर के तल पे जंग लग जाए तो सिलेंडर से गैस लीक होने के चांसेस रहते हैं, इसलिए सिलेंडर के नीचे ये रिंग होती है। साथ ही साथ सिलेंडर वालों को भी इस रिंग से फायदा होता है, क्योंकि वो लोग एक के ऊपर एक रख सकते हैं इस रिंग की वजह से सिलेंडर को। आज के टाइम में जब गैस पाइपलाइन आ चुकी है तो आप लोग क्या यूज करते हैं, गैस पाइपलाइंस या फिर सिलेंडर? हमें कमेंट में जरूर बताएं। दोस्तों, हम सभी लोगों ने देखा है कि पूरे हफ्ते में संडे को हर जगह छुट्टी रहती है। aisa kyun कि संडे को ही छुट्टी होती है? दोस्तों, फॉरेन में संडे को वीक का लास्ट डे माना जाता है। पूरे हफ्ते काम में बिजी रहने के बाद यानी मंडे टू सैटरडे वर्कलोड के बाद क्रिश्चियंस ने ये माना है कि संडे को रेस्ट में देना चाहिए। साथ ही साथ हफ्ते में बिजी रहने की वजह से भगवान की वर्शिप रह जाती है, इसलिए संडे को रेस्ट डे साथ ही साथ वर्शिप डे में देना चाहिए, इसलिए संडे को छुट्टी होती है। वहीं कुछ कंट्रीज में संडे से वीक स्टार्ट होता है और पहले दिन अगर वर्शिप में दिया जाए तो पूरा हफ्ता अच्छा जाता है, ऐसा वो लोग मानते हैं। वहीं हमारे इंडिया में संडे को इसलिए छुट्टी होती है क्योंकि जब ब्रिटिशर्स हम पे राज करते थे तो हमारे इंडिया के काम करने वाले लेबर पूरे 7 दिन काम करते थे। वहीं ब्रिटिशर्स 6 दिन काम करते थे और एक दिन यानी संडे को वो वर्शिप के लिए चर्च जाया करते थे। ये बात लेबर ने एसोसिएशन के हेड से कही। उस समय नारायण मेघाजी लोखंडे हेड थे एसोसिएशन के, साथ ही साथ वो लेबर एसोसिएशन के फाउंडर भी थे। ये बात उन्होंने ब्रिटिशर्स के सामने रखी कि लेबर को संडे को हॉलिडे मिलनी चाहिए, जो कि ब्रिटिशर्स ने मानने से इनकार कर दी थी। इस बात पर विवाद चला और कुछ सालों में लोखंडे ने इस विवाद को जीत लिया और तभी से हमारे इंडिया में भी संडे को छुट्टी होने लगी।
हमने हमेशा वकीलों का ड्रेस कोड ब्लैक देखा है, पर आखिर वो ब्लैक क्यों होता है? 1327 में एडवर्ड III के टाइम सबसे पहली कोर्ट हियरिंग हुई थी और उस हियरिंग में जो वकील की वेशभूषा थी वो सुनहरे लाल रंग के गाउन की थी। कुछ सालों तक वकीलों की ड्रेस में कोई बदलाव नहीं आया, लेकिन 1694 में क्वीन मैरी की डेथ हुई, जिसमें उनके पति किंग विलियम ने सारे वकीलों को इकट्ठा होने के लिए कहा और ड्रेस कोड ब्लैक बताया। कुछ वकील उस दिन ब्लैक कोट पैंट में आए, वहीं कुछ वकील ब्लैक गाउन में आए। ये सब किंग विलियम ने अपनी बीवी के शोक के लिए बोला था। सभी वकीलों ने ब्लैक कलर को उसी दिन से ड्रेस कोड बना लिया और उसके बाद से कभी भी इस ड्रेस कोड को चेंज नहीं किया गया। इसलिए वकील आज भी ब्लैक कोट पैंट या फिर ब्लैक गाउन में दिखते हैं। घर में जब भी कुछ टूटता है तो हम हमेशा फेविक्विक यूज करते हैं या फिर फेविक्विक जैसी कोई भी बॉन्ड। पर दोस्तों, कभी आप लोगों ने सोचा है कि फेविक्विक जैसी बॉन्ड्स अपनी ट्यूब में क्यों नहीं चिपकती और जैसे ही वो बाहर आती है वो चिपकने लग जाती है, ऐसा क्यों? दोस्तों, फेविक्विक या ऐसी बॉन्ड्स अक्सर किसी एयर टाइट ट्यूब में आती हैं। साथ ही साथ इसमें एक ऐसा सॉल्वेंट भी मिला होता है जो फेविक्विक के अंदर के लिक्विड में प्रेजेंट एटम्स को बॉन्ड नहीं बनाने देता, पर जैसे ही ट्यूब ओपन होती है वैसे ही वो सॉल्वेंट एयर के संपर्क में आने की वजह से इवेपोरेट हो जाते हैं और फेविक्विक या कोई भी बॉन्ड जहां भी गिरती है वहां वो अपने एटम्स में बॉन्ड बनाने लग जाती हैं। डॉक्टर की हैंडराइटिंग इजीली कोई नहीं पढ़ सकता और इसी की वजह से बहुत लोग अपनी जान गलत दवाई खाने की वजह से गंवा देते हैं। पर ऐसा क्यों कि डॉक्टर की हैंडराइटिंग इतनी खराब होती है? दरअसल ऐसा कहते हैं कि डॉक्टर को बहुत मेहनत करनी पड़ती है और डॉक्टर की पढ़ाई में उनकी हैंडराइटिंग प्रैक्टिस कर करके खराब हो जाती है। उनको बहुत रिटन एग्जाम देने पड़ते हैं जिसकी वजह से उनकी हैंडराइटिंग खराब हो जाती है। साथ ही साथ डॉक्टर बनने के बाद उन पे बहुत प्रेशर होता है जिसकी वजह से वो जल्दी काम करने के लिए जल्दी लिखते हैं और अपने हैंडराइटिंग पर ध्यान नहीं देते। बहुत बार मेडिकोस और केमिस्ट शॉप पर काम करने वाले लोग भी डॉक्टर की हैंडराइटिंग को नहीं समझ पाते, इसलिए दवाई के पहले अल्फ़ाबेट और आखिरी अल्फ़ाबेट को देखकर दवाई गैस करके दवाई देते हैं। इसलिए बहुत लोगों की जान गलत दवाई खाकर चली जाती है। वहीं कुछ लोग सोचते हैं कि अगर डॉक्टर की हैंडराइटिंग खराब है इसका मतलब वो एक्सपीरियंस डॉक्टर है, इसलिए कुछ डॉक्टर्स अपनी राइटिंग जानबूझ के खराब कर लेते हैं ताकि वो एक्सपीरियंस लगे। आप लोगों को ऐसा क्यों का ये पार्ट कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं। और भी मिस्टीरियस वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें जिससे आप लोगों को सबसे पहले मिल सके हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन। साथ ही साथ हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें जहां आपको रेगुलर मिस्टीरियस फैक्ट्स मिलते रहेंगे। हमारे पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में है।